असलाम लेकूम मेरा नाम है सोहेब और आज की हमारी वीडियो है चछत की शट्रिंग के बारे में लैंटर से पहले हम जो आरजी चछत डालते हैं लैंटर के लिए ये जो हम फटों के आपको नीचे ये शट्रिंग नजर आ रही है इसके आज कल पकिस्तन में क्या रेट्स हैं और फटों के क्या रेट्स हैं अगर हम ये लोहे की शट्रिंग होती है लोहे की प्लेटों की अगर हम वो लगवाते हैं तो उसके क्या रेट्स हैं तो इसके बारे में आज हम देखेंगे ये जो हम जिस घर को देख रहे थे बियादों से वो आज ये पहुंच गया लैंटर तक इन्शाला इसकी जो सारी डिटेल होगी लैंटर की इसके सरीय की इसके लैंटर पे कितना खर्चाएगा ये पांच पर लगा घर है तो इसके लैं को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो शट्रिंग के बारे में जी तो ये पांच मरला घर की हम शट्रिंग लगवा रहे हैं तो अभी ये पीछे से बिल्कुल मुकमल हो चुकी है फ्रंट से बस शेड की थोड़ी सी जो स्पोर्ट सब्सक्राइब लगने वाली रहती थी वो लगा रहे हैं तो चलें एंटर होते हैं अंदर आपको शट्रिंग भी दिखाते हैं और इस घर की आपको सीडी भी दिखाते हैं के सीडी का हमने साइज क्या रखा है और जो सीडी के कि आज कल पार्स केर्फिट हिसाब से क्या रेड्स चाल रहे हैं जी तो यह आप देख सकते हैं हमने टोटल फटे की शट्रिंग करवाई है उपर अभी यह इसके जो टेपिंग वगारा होनी है भी वह भी रहती है तो यह है जी हमारी पॉर्च से स्टेर्स जा रही है उपर फ पॉर्ण रखे हम उपर चड़ते हैं वो हमने इसका 10 हिंच रखा है तो बिलकुल स्टेर्ड साइज है यह बहुत इजी स्टेर्स आप उपर चड़ सकते हैं और अभी उपर से आपको छट दखाते हैं छट का व्यू जी तो आप देख सकते हैं उपर से हमारी जो यह शट्र अगर आप पलाई की शट्रिंग करवाते हैं तो वो आपको 22-23 रुपे की लगेगी पर स्केर फिट हिसाब से उसमें भी फटे यूज होते हैं और पलाई भी यूज होती है और इसके बाद जो पलेटों की लोहे की पलेटों की शट्रिंग होती है वो थोड़ी हमें महंगी हिसाब से पड़ती है और आप कोशिश करें कि अगर आप नीचे से सीलिंग करवानी है तो आप फटों की शट्रिंग करवा लें या पलाई की शट्रिंग करवा लें क्यूंकि नीचे से छट्ने कवर हो जाना होता है तो आप ये ज्यादा शट्रिंग के पैसे ना खर्च कर याप फटों की शॉट्रिंग करवाएं। और नीचे से आप सीलिंग करवा लें। और अगर आपने सीलिंग के याउनी chủ नीचे से साफ सूथरी निकले जे तो शट्रिंग के बाद अगला मरहला होता है हमारा स्टील का के हमने स्टील खरीदना होता है और उसके बाद हमने सीमट का अरेंज करना होता है और हमने जो बरहाई के लिए होते हैं लोग वो हमने अरेंज करना होता है जो हमारी लिफ्ट मिशीन होती है और मिक्सचर मिशीन जिसमें हमने कंक्रीट त्यार करनी होती है तो मैं अभी आया हूँ ये एक सरीय के गुदाम पे सरीया खरीदा है मैंने और इसके बाद आप अपनी जेरे नगरानी जो आपका सरीया उसको अच्छी तरह आप उसका वजन करवाएं और अच्छी तरह आप किसी अच्छी कंपनी का आप स्टील खरीदे तो इन्शाला नेक्स वीडियो में आपको मुकमल जो पांच मला घर के लैंटर की कॉस्ट है वो भी आपको बताएंगे अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले तो यह आप देख सकते हैं स्टील बांगना शुरू कर दिया हमने तो इन्शाला इसका कल लैंटर है और इसके उपर हमने एक मुकमल वीडियो भी बनाएंगे कि पांच मला घर की जो लैंटर की कॉस्ट है उसके बारे में आप से शेर करेंगे तो यह थी हमारी आज की वीडियो उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगिया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने हमसे घर बनवाना हो तो आप हमसे राप्ता कर सकते हैं मैं डिस्क्रीप्शन बॉक्स में अपना नंबर दे रहा हूँ आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं तो इन्शाला मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्हाफीस